नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पृथ्वी एंड कैसे हो सभी फिट एंड फाइन। सो आज हम बात करेंगे भारत शासन अधिनियम 1935 के बारे में। हमारे संविधान का एक बहुत बड़ा हिस्सा हमने भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया है। भारत शासन अधिनियम 1935 बहुत ही इंपॉर्टेंट अधिनियम है जिसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। साल 1919 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत में एक अधिनियम लागू किया जाता है जिसको हम कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम। इसमें सुधार वाली तो कोई बात ही नहीं थी। इस अधिनियम में मेंशन किया गया था कि आने वाले 10 वर्षों के पश्चात अधिनियम 1919 पर एक जांच आयोग का गठन किया जाएगा, लेकिन 10 वर्ष कंप्लीट होने से पहले ही अधिनियम 1919 पर जांच आयोग का गठन किया जाता है 1927 में, जिसको हम कहते हैं Simon commission. Simon commission Bharat पहुंचता है 3 फरवरी 1928 को और भारतीयों के द्वारा इसका विरोध किया जाता है। भारत में विरोध झेलने के बावजूद भी साइमन कमीशन अपनी रिपोर्ट जो है वो फाइनली पब्लिश कर देता है उन्नीस सौ उनतीस में। वहीं अंग्रेजों ने भारतीयों को चैलेंज किया होगा होता है कि अगर आप खुद को इतना ही कैपेबल मानते हो तो आप एक ऐसा संविधान तैयार करो जिससे कोई भी भारतीय जो है ठुकराए नहीं, मतलब भारत की कोई भी कम्युनिटी जो है उसके अगेंस्ट में बात ना करे या कोई भी इसको जो है रिजेक्ट ना करे। और भारतीयों के द्वारा ये जो चैलेंज है उसे एक्सेप्ट कर लिया जाता है और मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी या समिति गठित की जाती है जो बाद में नेहरू रिपोर्ट पब्लिश करती है। और इसी के साथ जो है मोहम्मद अली जिन्ना नेहरू रिपोर्ट से अलग 11 सूत्रीय मांगे जो है वो ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखता है। और साइमन कमीशन की रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट और जिन्ना की 11 सूत्रीय मांगों पर डिस्कशन करने के लिए ब्रिटिश सरकार के द्वारा लंदन में 3 गोलमेज सम्मेलनों का गठन किया जाता है। तीनों गोलमेज सम्मेलनें जो है वो फ्लॉप रहती है। पहली गोलमेज सम्मेलन 1930 में होती है जिसमें कांग्रेस भाग नहीं लेती। दूसरी गोलमेज सम्मेलन 1931 में होती है जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में इसमें शामिल होते हैं। और तीसरी गोलमेज सम्मेलन 1932 में होती है। और इन तीनों सम्मेलन गोलमेज सम्मेलनों में जो भी खिचड़ी पकती है या जो भी डिसीजन होते हैं उन्हें मेंशन किया जाता है श्वेत पत्र में। साथ ही साथ ब्रिटिश सरकार ने अलग से एक, एक कमेटी गठित की होती है, वो भी कुछ सिफारिशें देती है, उनको जो है श्वेत पत्र में शामिल किया जाता है। फिर इस श्वेत पत्र पर जो है विचार करने के लिए ब्रिटिश संसद में एक संयुक्त प्रवर समिति की बनाई जाती है जो उसके समक्ष जो है इस श्वेत पत्र को रखा जाता है। यही यही संयुक्त प्रवर समिति जो है की सिफारिशों के आधार पर फिर बाद में जो है भारत शासन अधिनियम या भारत परिषद अधिनियम 1935 तैयार किया जाता है। भारत शासन अधिनियम 1935 ब्रिटिश संसद के द्वारा अगस्त 1935 में पारित किया जाता है। यह अधिनियम भारत में उत्तरदायी पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन में एक मील का पत्थर साबित होता है। अब देखो, जो भारत शासन अधिनियम 1935 है वो बहुत बड़ा था। इसमें 321 अनुच्छेद थे और 10 अनुसूचियां थी। जब हमारा संविधान तैयार हुआ था तो उसमें हमारे संविधान में तीन अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थी। फिलहाल आज जो है वो बारह अनुसूचियां हैं। तो सोच सकते हो कि जो भारत शासन अधिनियम 1935 पैंतीस था वो कितना बड़ा था, और इसी अधिनियम से का जो एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है हमने एज it अपने संविधान में डाल दिया है। अब बात करते हैं भारत शासन अधिनियम 1935 के विशेषताओं के बारे में। अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई इस अधिनियम में, और जो अखिल भारतीय संघ था इसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांतों, मुख्य आयुक्त प्रांतों और भारतीय प्रांतों को सम्मिलित होना अनिवार्य था, कंपलसरी था इनके लिए। बट इसके साथ साथ जो देश की जो देसी रियासतें थी उनको इसमें शामिल होना वैकल्पिक छोड़ा गया, ऑप्शनल छोड़ा गया। मतलब जो देसी रियासतें हैं वो इसमें शामिल हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती, लेकिन जो है ये अखिल भारतीय संघ जो है वो इसका निर्माण नहीं होता, क्योंकि जो भारतीय जो देसी रियासतें थी इस उन्होंने इसमें कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया। इसके साथ ही केंद्र और प्रांतों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया और जो सूचियां बनाई गई, जिस तरह आज भी है संघीय सम राज्य सूची और समवर्ती सूची, जिस तरह आज आप देखते हो केंद्रीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। सो उन्नीस सौ भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत जो है केंद्र और प्रांतों के बीच में शक्तियों का विभाजन किया गया, जिसके तहत जो तीन सूचियां बनाई गई, संघीय सूची जिसमें 59 विषय थे, राज्य सूची जिसमें 54 विषय थे और समवर्ती सूची जिसमें 36 विषय थे। संघीय सूची में कानून केंद्र बनाता था, राज्य सूची में कानून प्रांत या राज्य बनाते थे और समवर्ती सूची में केंद्र और प्रांत दोनों जो है वो कानून बनाते थे। जिस तरह आज भी आप देखते हो कि जो केंद्रीय सूची है उसमें केंद्र कानून बनाता है, जो राज्य सूची है उसमें राज्य कानून बनाता है, वो जो समवर्ती सूची है उसमें राज्य और केंद्र दोनों कानून बनाते हैं। लेकिन आज क्या फंडा है कि जो समवर्ती सूची है उसमें अगर केंद्र कानून बना रहा है तो जो राज्य का कानून है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है, या केंद्र जो कानून बनाता है वो उसके कानून के आगे राज्य का कानून समाप्त हो जाएगा। और इसके अलावा मतलब जो इन तीनों सूचियों में जो विषय शामिल नहीं हुए उनको हम कहते हैं अवशिष्ट विषय। जो अवशिष्ट जो विषय थे या अवशिष्ट जो शक्तियां थी वो दे दी गई वाइसराय को। मतलब जो इन तीनों विषयों में या सूचियों में जो विषय शामिल नहीं होते उन पर कानून वाइसराय बनाएगा। साथ ही साथ प्रांतों में जो द्वैत शासन था, आपने देखा होगा कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के तहत प्रांतों में जो विषय थे उन्हें अलग अलग कर दिया गया, हस्तांतरित, आरक्षित और हस्तांतरित विषयों में। तो इस द्वैत शासन को 1919 के अधिनियम के तहत जो है वो समाप्त कर दिया गया और प्रांतों को स्वायत्तता का जो है स्वायत्तता प्रदान की गई। मतलब जो राज्यों को अपने दायरे में रहकर स्वायत्त तरीके से शासन करने का अधिकार मिल गया। और यह जो व्यवस्था थी वो उन्नीस सौ सैंतीस में 1937 से स्टार्ट होती है और 1939 में जो है ये समाप्त भी हो जाती है।
और केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली का शुभारंभ कर दिया गया। आपको पता है कि जो 1919 का अधिनियम या 1909 का जो भी अधिनियम था उसके तहत जो केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली स्टार्ट नहीं की गई थी, केंद्र में एकात्मक शासन प्रणाली थी, लेकिन भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली का शुभारंभ किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही यहाँ से सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि अधिनियम के तहत केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली शुरू की गई, तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत। इसके तहत जो संघीय विषय थे, केंद्र के जो विषय थे, उन्हें दो भागों में डिवाइड किया गया, सुरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय। जिस तरह 1919 के अधिनियम के तहत प्रांतों में जो विषय थे वो डिवाइड किए गए थे, सेम इसी तरह भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत केंद्र में विषयों का विभाजन किया गया। और जो सुरक्षित विषय थे उनमें आता था विदेशी मामले, रक्षा, जनजातीय क्षेत्र तथा धार्मिक मामले आदि। तो इन सुरक्षित विषयों पर जो कानून बनाता था वो गवर्नर जनरल बनाता था कार्यकारिणी परिषद की सलाह पर, और जो कार्यकारिणी परिषद थी वो केंद्रीय विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। और जो बच्चे हस्तांतरित विषय, हस्तांतरित विषय में वे विषय आते थे जो सुरक्षित विषयों के अलावा थे, मतलब जो विषय सुरक्षित विषयों में नहीं होते थे या सुरक्षित विषयों के अलावा जितने भी विषय बचते थे उनको हम हस्तांतरित विषयों में रखते थे। तो हस्तांतरित विषयों पर जो कानून बनाता है वो गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल उन मंत्रियों की सलाह पर बनाता है जो केंद्रीय विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी थे। तो इस तरह से भारत शासन अधिनियम के तहत केंद्र में द्वैध शासन व्यवस्था जो है वो लागू हो जाती है। इस अधिनियम के तहत उड़ीसा और सिंध को दो दो नए प्रांत बनाए गए। आपको पता है कि पहले से ही मांग हो रही थी कि महाराष्ट्र से सिंध को अलग करके अलग प्रांत बनाया जाए, तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत सिंध को जो है महाराष्ट्र से अलग कर दिया जाता है और उड़ीसा और प्रांत दो नए प्रांत बनकर आते हैं। उड़ीसा जो है हमारा ईस्ट की साइड है और जो सिंध है वो वेस्ट की साइड है। और जो उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत है उसे गवर्नर के अधीन रखा जाता है। इसमें 11 राज्यों में इस जो भारत शासन अधिनियम था इसके तहत जो 11 राज्य हैं उनमें से 6 राज्यों में द्वैध शासन व्यवस्था प्रारंभ की गई। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज के समय भारत में कितने राज्यों में जो है द्विसदनीय व्यवस्था लागू है। द्विसदनीय मतलब जो विधानमंडल है और विधान परिषद है। कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर केवल विधानमंडल ही है और कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर ऊपरी सदन और नीचे वाला सदन, मतलब ऊपरी सदन विधान परिषद और नीचे वाला विधानमंडल, दोनों जो सदन है वो प्रेजेंट है। तो उसमें छः राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था लागू की गई, जैसे बंगाल में बम्बई, मद्रास, बिहार, संयुक्त प्रांत और असम। संयुक्त प्रांत उसमें उत्तर, आज का जो उत्तर प्रदेश है ना, उसको पहले संयुक्त प्रांत कहते थे, और असम, इन छह राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था की गई। बर्मा और अदन को भारत के शासन से पृथक कर दिया गया। मतलब जो बर्मा है जिसको आज हम म्यांमार बोलते हैं, म्यांमार और अदन का जो प्रशासन होता था उसे अंग्रेज भारत से ही चलाते थे, लेकिन भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत बर्मा और अदन के प्रशासन को जो है अब अलग कर दिया गया, मताधिकार का विस्तार कर दिया गया। मतलब इतना विस्तार नहीं हुआ, केवल 10% जो पॉपुलेशन थी भारत की उसी को जो है वो वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ और बाकी जो थे इस मताधिकार के अधिकार से वंचित ही रहे। इसी के साथ सबसे बड़ा जो आज आप हमारा आरबीआई देखते हो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसका निर्माण जो है भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत ही होता है। आपने आरबीआई एक्ट 1934 के बारे में पढ़ा होगा, जिसके जो है आरबीआई की स्थापना की जाती है। तो आरबीआई या भारतीय रिजर्व बैंक का भी की भी स्थापना जो है भारत शासन अधिनियम 1935 के अधीन की जाती है। और एक बात याद रखना कि आरबीआई के लिए जो एक्ट लाया गया था उसको हम कहते हैं आरबीआई एक्ट 1934, ना कि 35। इस अधिनियम के तहत दिल्ली में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की गई 1937 में, जो 1950 में सुप्रीम कोर्ट बन जाता है। इसी के तहत जो है संघीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाती है और प्रांतों में प्रांतीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाती है और दो प्रांतों के लिए जो है वो संयुक्त लोक सेवा आयोग की भी स्थापना की जाती है। जिस तरह आप देखते हो upsc जो है वो केंद्रीय लोक सेवा आयोग है हमारा, और राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग होते हैं, और दो राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। तो इसका जो प्रावधान था वो 1935 के तहत ऐड किया गया और इस 1935 के अधिनियम में जो संशोधन करने का जो अधिकार था या पावर थी वो केवल अंग्रेजी संसद के पास ही दी गई। मतलब 1935 के अधिनियम में अगर संशोधन किया जाएगा तो ब्रिटिश संसद के द्वारा ही किया जाएगा। सो गाइस, ये था हमारा भारत शासन अधिनियम 1935। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।